नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे घेवर घर पे, जो कि बहुत ही आसान और सरल विधि से बनाया जा सकता है अपने घर पर ही। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक फ्राइंग पैन ले लेना है या फिर जिससे आप तड़का वगैरह लगाते हो वो पैन ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए या कटोरी ले लीजिए। उसमें एक चम्मच देसी घी और एक या दो चम्मच आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। उस अब हमें क्या करना है, इस घी को जो है मेल्ट करना है, जो कि हम गैस पे, गैस ऑन करके इस घी को थोड़ा सा गर्म करते हैं, मतलब पूरा मेल्ट हो जाए उस तरीके से, जैसे गर्म घी रहता है ना, तेल जैसा हो जाता है उस तरीके का। उसके बाद एक बड़े बाउल में ले लेंगे, ये इस घी को डाल लेंगे। आप बाउल कुछ भी ले सकते हैं, परात ले सकते हैं, भगोनी ले सकते हैं या कैसे भी, जिसमें आपको क्योंकि बैटर बनाने में आसानी हो। फिर इसके बाद हमें क्या करना है, कुछ आइस क्यूब्स लेनी है, तीन चार के करीब ले लीजिए आप, मतलब बर्फ़ ले लीजिए, बर्फ़ का एक बड़ा टुकड़ा ले लीजिए या आइस क्यूब्स भी ले सकते हैं। इस बर्फ़ को हमें ये गर्म घी में डाल के इनको थोड़ा सा मतलब फेंटना है। जैसे कि घी जो है अभी गर्म है, थोड़ा हाथ भी जल रहे हैं, बर्फ़ बेशक डाली है लेकिन, तो गर्म घी में बर्फ़ को डाल के जब तक ये इसको गोल गोल ऐसे फेंटते हैं, जैसे जब तक ये मक्खन की तरह ना हो जाए, एकदम पूरा मक्खन जैसा रूप ले लेगा ये, तो वो टाइट भी हो जाएगा। तो थोड़ी मेहनत तो लगती है हाथों में, मतलब जान लगानी पड़ेगी आपको। फिर उसके बाद क्या करना है, ये देखिए जो पानी जो एक्सेस वाटर बचा था उसको हमें निकाल देना है, दबा दबा के अच्छे से सारा पानी निकाल देना है। ये मक्खन रह जाएगा अपने पास और सारा जो फालतू पानी है वो हमको निकाल देना है बस। उसके बाद क्या करना है कि इसको हमें इतने अच्छे तरीके से फेंटना है, मतलब गोल गोल उसको पूरी जान लगा दीजिए आप इसमें फेंटने में। अब घेवर खाना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, तो इसको जी जान लगा के आप अच्छे से फेंटिए। फेंटते फेंटते ऐसा कर दीजिए जैसे हम केक पे जो क्रीम रहती है ना उस तरीके का रूप ले लीजिए, ठीक है। अब ये हमारी फिट चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे मैदा। पहले मैंने एक कप मैदा डाली है। एक कप मैदा डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, जो घी के साथ देखिए पूरा मतलब इतना सॉफ्ट सॉफ्ट मैदा हो चुकी है, एकदम बहुत सॉफ्ट हो गई है। अब दू, दूसरा कप भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको, अच्छे से पूरा मिक्स कर लें, कोई भी लम्स ना रह जाए इसमें। फिर उसके बाद मैं सारी मैदा डाल लूँगी। मैंने टोटल चार कप मैदा यूज़ की थी, मैंने दो चम्मच घी में चार कप मैदा यूज़ की है। इसको पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल भी एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए इसमें। मिक्स करके हाथ से मिक्स करिए, देखिए और ये ना मतलब अच्छा है। मिक्स करने के बाद इसमें इसको गीला मतलब बैटर बनाने के लिए एक कप दूध लिया है। आप चाहें तो ज़्यादा दूध भी ले सकते हैं, बट जिस टाइम मैं घेवर बना रही थी उस टाइम मेरे घर पास सिर्फ एक कप ही दूध था। दूध वाला आने वाला था, उसके भरोसे बैठी हुई थी। दिन में कुछ मेहमान आ गए थे तो बस दूध उसमें ख़त्म हो गया। तो अब मैं चलिए कोई नहीं, एक कप दूध से काम चलाना पड़ेगा और धीरे धीरे पानी ले लीजिए और ऐसा इस तरीके का बैटर रेडी कर लीजिए, एकदम मतलब थिक, ज़्यादा भी मतलब टाइट नहीं, अपना नॉर्मल क्रीम जैसा बैटर हो जाए उस तरीके का। बट हाँ एक ध्यान रखना है, इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। और वो बैटर बना के मैंने साइड में रख लिया है, पूरा पतला नहीं किया है। अलग से एक बाउल लिया है, उसमें थोड़ा सा बैटर लेके और पानी मिक्स कर लिया है। तो मैं ये मतलब जो बनाने के लिए घोल है एकदम देखिए दूध जैसा बना लिया है, एकदम पतला रखना है इसको, टाइट नहीं रखना। यहाँ पे मेरा घी भी गर्म हो चुका है और मैंने उसका फ्लेम भी रख दिया है। चलिए बनाते हैं घेवर। थोड़ा थोड़ा करके डालना है, सबसे पहले आप थोड़ा ही डालना क्योंकि वो ऊपर उबलता है। थोड़ा डाल के आपको उसको पकाना है, ऐसे जाली जैसी बन जाएगी, ऐसे जाली वाली।
और देखिए ये जाली जैसी बन रही है और इसको आप क्या करना, कुछ भी चाकू वगैरह या फिर कुछ भी ले लीजिए, उसकी सहायता से उसको साइड करते जाइए थोड़ा थोड़ा करके। और अगर आपके पास फ्रेम नहीं है तो आप इसको किसी भी छोटे मुंह के बर्तन में, जैसे भगोनी रहती है, जैसे उसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, भगोनी में भी बना सकते हैं। और कुकर जो ओपन मुंह वाला जो रहता है आप उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है घी ज़्यादा लगता है। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए। और देखिए घेवर बन चुका है। अब ऊपर से मैंने थोड़ा सा दबा दे रही हूँ ताकि जो ऊपर का हिस्सा है वो भी अच्छे से तेल में पक जाए। तो चलिए एक घेवर का बेस तो हमारा रेडी हो गया है। अब इसको निकालते हैं। निकालने के बाद इसका जो एक्सेस ऑयल रहता है उसको मैंने इसी में निकाल दिया है और एक जाली पे रख दिया है, जिससे कि इसका सारा ऑयल जो है निकल जाए। अब यहाँ पे मेरा दूसरा बेस भी तैयार हो गया है बनके। अब ये सारा तेल निकाल के रख दूँगी। तो चलिए धीरे धीरे मैंने देखिए इतने सारे घेवर बना लिए हैं। ये चार बेस हैं और एक मैंने साइड में रखा हुआ है, तो मतलब पूरे टोटल पाँच बेस बने हैं मेरे। चार कप मैदा ली थी, चार कप में मेरे पाँच बेस बन गए हैं अच्छे खासे। यहाँ पे मैंने चाशनी बना के रखी हुई है पहले से ही, तो ये चाशनी है, ये देखिए इतना, इसमें थोड़ा मैंने कलर डाल रखा था और रबड़ी भी मैंने पहले से ही बनाकर रखी हुई है। खोया जो था वो थोड़ा टाइट हो गया था, इसलिए मैंने उसमें दूध गर्म करके थोड़ा दूध डाल दिया, तो इस वजह से ये रबड़ी जैसा बन गया है। तो चलिए अभी गार्निशिंग करते हैं। सबसे पहले घेवर के बेस को लेके आप हम साइड से इसे चाशनी में डुबो देंगे, फिर थोड़ा थोड़ा करके ऊपर से जो भी चाशनी है वो आप उसी के ऊपर डाल दीजिए। आपको जितना मीठा चाहिए अपने हिसाब से ले लीजिए। अब उसके बाद रबड़ी से गार्निशिंग कर देंगे, ऊपर रबड़ी लगा देंगे पूरी। रबड़ी लगाना एकदम ऑप्शनल है, आप चाहे तो चाशनी के साथ पाक कर ही उसको एकदम अच्छे से खा सकते हैं। वैसे रबड़ी का लेकिन ये होता है कि रबड़ी लगाने के बाद में ज़्यादा दिन तक आप स्टोर करके नहीं रख सकते हो। बेस बना के आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इनको स्टोर करके रख सकते हैं, जब ताकि जब भी आपका मन हो तभी आप बनाकर और इसको खा सकें। क्या करना है, चाशनी बनानी है, रबड़ी बनानी है और बस गार्निशिंग करनी है। यहाँ पे मैंने कुछ बादाम कट किए हैं और पिस्ता है, काजू है, इससे मैं गार्निशिंग करूँगी। तो गाइज़ अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा घेवर बनके तैयार हो गया है, कुछ इस तरीके का है। तो बस इतने बहुत कम टाइम में और आप घर पे ही बना सकते हो ये घेवर। मार्केट में हज़ार रुपये किलो, सात सौ रुपये किलो, पाँच सौ रुपये किलो, मतलब सबके अलग अलग रेंज के मिलते हैं। घर पे बनाओ, हेल्दी खाओ। चलिए नमस्कार, बाय बाय।